दूस्तो आज के वीडियो में ऐसे जानवरों के बारे में बात करेंगे जो बेहत यूनिक होने के साथ साथ खतरनाक भी होते हैं चलिये शुरुआत करते हैं आज के वीडियो की दुनिया के सबसे खतरनाक मेडिकों में से अपनी पहचान बनाने वाले गोल्डन पोईजन फ्रॉग लुक्स के मामले में काफी प्यारे और अकर्शक होते हैं लेकिन ये इतने जहरीले होते हैं कि अपने जहर के दम पर किसी भी जीव को मौत की नीन सुलाज सकते हैं इतना ही नहीं आप इस बात को जान कर चौक जाएंगे गोल्डन पोईजन फ्रॉग का जहर इतना घाता खोता है कि एक या दो नहीं बलकि 10-12 लोगों को ये अमराज के दर्सन करा सकता है इनके जहर के संपर्क में आने पर इनसान की बॉड़ी पूरी तरह पैरलाइस हो जाती है और हार अटेक आज जाता है कुछ समय बाद ही उसकी मौत हो जाती है फ्रैक नमर टू खारे पानी के मगरमच साल्ट वाटर क्रोकोडाइल जिनकी 17 फिट की लंबाई लगबख 400 गलोग्राम का वजन और 3700 PSI का बाइट फोर्स जो इसे पानी का बेताज बासा बनाता है इनकी गिंती धर्ती और पानी में पाय जाने वाले सबसे खतरनाक जानवरों में से की जाती है इनकी सबसे बड़ी खासियत है इनकी सिकार करने का अनुखा तरीका जो बेहत यूनिक होता है जिसे डेथ रोल के नाम से भी जाना जाता है जब ये अपने सिकार पर हमला करते हैं तो उसे पूरे मजबूच जबडे में दपोच कर रोल कर देते हैं जिसकी वज़े से सिकार के परखच्चे उड़ने में एक पल का भी समय नहीं लगता अब जराई साप को देख लीजिए जो बेहत खुबसूरत दिखने के साथ साथ दुनिया का सबसे दुरलक सापों में से एक है लगभग साथ फिट की लंबाई वाली ये साप रंग में पूरी तरह हरे रंगे होते हैं जिस पर सफेज रंगे स्पॉट होते हैं और इनके सरीर क सबसे खास बात ये है ये जहरीले बिल्कुल नहीं होते है फैक नमर पूर इंडियन ओकले बटरफलाई दिखने में बिलकुल सूखी पत्तियों की तरह नजर आती है। इनके पंक काफी बड़े होते हैं, इनके अंडर साइट पत्ती वाला लुक होता है, तो आपर साइट ब्लू और ओरंज रंग का पैटर्न देखने को मिलता है, जंगल में इने स्पॉर्ट कर पाना काफी मुस्किल होता है, क्योंकि सूखी पत्तियों के बीच इने पहचान पा लेती है, लेकिन इस दोरान भी उसकी एक आँख खुली रहती है, बतक एक आँख खुली रखकर ही सोती है, असल में बतक का दिमाग दो हिस्सों में बटा होता है, जिसमें एक हिस्सा एक आपको तो दूसरा हिस्सा दूसरी आँख को कंट्रोल करता है, बतक अक्सर पूरी जुन्ड में ही लेती हैं दोस्तो आज के लिए बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें